Hello and welcome guys, science MKS channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। सो गाइज, NURSING वालों के लिए लेटेस्ट खुशखबरी यहाँ पर आ चुकी है। सी एच ओ की वैकेंसी रिलीज हो चुकी है, जहाँ पर बी ए एम एस वाले भी अप्लाई कर सकते हैं, बी एस NURSING वाले भी अप्लाई कर सकते हैं। और यहाँ पर नंबर ऑफ पोस्ट 24 रहने वाली है। तो देख लेते हैं कहाँ की है, कौन कौन अप्लाई कर सकता है और इसकी क्लोजिंग डेट क्या रहने वाली है। और साथ में रेलवे की अपडेट भी हम आपको देने वाले हैं। जी हाँ बिल्कुल, रेलवे की जो वैकेंसी है उसके बारे में भी काफ़ी सारे स्टूडेंट पूछ रहे थे, सर ये रेलवे की वैकेंसी का क्या अपडेट है, तो उसका भी हम आपको बता देंगे। तो गाइज जैसा कि यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे, बी ए एम एस वाले भी यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं और इसके साथ साथ कौन कौन अप्लाई कर सकते हैं देख लेते हैं। सो, इसके साथ साथ यहाँ पर बी एन वाई एस का जो कोर्स होता है, योगा का जो कोर्स होता है, वो भी अप्लाई कर सकते हैं और बी एस NURSING वाले भी यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात ही नहीं है। सो, काफ़ी सारी पोस्ट यहाँ पे निकली हुई है और इसकी क्लोजिंग डेट है 22 दिसंबर 2021। जी हाँ बिल्कुल, इससे पहले पहले आपको अप्लाई करना है और अप्लाई करने के लिए ऑफलाइन तरीके से आपको अप्लाई करना होगा। ये जो ऊपर एड्रेस दे रखा ना, इसका फॉर्मेट हम आपको TELEGRAM CHANNEL पे भेज देंगे, आप वहाँ से प्रिंट आउट निकलवा लेना, भर लेना उसको और ये दिए गए एड्रेस पे अप्लाई कर देना। ये जो दे रखा है रूम नंबर 305 रेड हिल रोड, ठीक है, शिलोंग, ये और इनका पिन कोड, तो ये इनका पूरा एड्रेस है। सो, एक नज़र में देखें तो डिपार्टमेंट है of health and family welfare Meghalaya requirement, post है community health officer C H O, number of post है 24, जॉब लोकेशन कहाँ रहेगा, शिलोंग में रहेगा आपका जॉब लोकेशन। लास्ट डेट क्या है, 21 दिसंबर 2021 यहाँ पे रहने वाली है, ठीक है। तो इस प्रकार इसका पीडीएफ आपको टेलीग्राम पे भेज दिया जाएगा। और रही बात रेलवे की, तो रेलवे की वैकेंसी आ चुकी है। जी हाँ बिल्कुल, रेलवे की वैकेंसी आ चुकी है। इसके ऊपर वीडियो आपको मॉर्निंग में कल मिल जाएगा, क्योंकि आपने चैनल सब्सक्राइब कर रखा है, बेल आइकन पर प्रेस कर रखा है। तो NURSING वालों के लिए जो रेलवे की तरफ से बम्पर भर्ती आई है उसका वीडियो आपको मिल जाएगा। सो पीडीएफ आपको भेज दिया जाएगा टेलीग्राम पे। टेलीग्राम का नाम है Mksbro5, ठीक है ना। तो टेलीग्राम पे हमारे पूरे जितने भी पीडीएफ है आपको बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट भेज दिए जाते हैं। तो यहाँ पर फॉलो कर लेना, लिंक इसका नीचे दे रखा है वीडियो के, और वहाँ से सीधा आप टेलीग्राम पर पहुँच सकते हो। सो NURSING वालों के लिए काफ़ी अच्छी अच्छी वैकेंसी आने वाली है रेलवे से और आपके सी एच ओ से और आपके स्टेट से और एम्स से, है ना। काफ़ी सारी वैकेंसी आएगी भी NURSING वालों के लिए। सपोर्ट कीजिए NURSING फील्ड को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर प्रेस करके।